हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Priyanka ki rasoi में। तो आज हम suji ke papad बनाएंगे। पापड़ तो वैसे बहुत सारे तरीक़ों से बनाए जाते हैं और ख़ासकर फरवरी मार्च के महीने में तो महिलाएं घर पर इसे सबसे ज़्यादा बनाती हैं, क्योंकि मार्च महीने में होली का त्यौहार रहता है। पापड़ में आलू के पापड़, मूंग के पापड़, मैदा, चावल ऐसे कई तरह से पापड़ बनाए जाते हैं, लेकिन आज हम रवा यानी कि suji ke papad बनाएंगे। Suji ke papad बहुत ही बढ़िया बनते हैं और यह टूटते फटते भी नहीं हैं। इसको बनाना भी घर पर बहुत आसान होता है। आप इस पापड़ को बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर 1 कप सूजी ली है, 1 चम्मच जीरा लिया है, 2 बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है, 1 छोटा चम्मच बेकिंग सोडा लिया है और 1 चम्मच नमक लिया है। तो हमें इसमें ज़्यादा सामान की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले हम एक मीडियम साइज़ की पतीली लेंगे, उसमें 1 कप सूजी डालेंगे और फिर जिस कप से हमने सूजी ली थी उसी कप से 8 कप पानी डालेंगे। जितना हम सूजी लेंगे उसके 8 गुना पानी हमें लेना है। अब हम गैस ऑन करेंगे और सूजी को कलछी की मदद से चलाते रहेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। अब इसमें डालेंगे तेल, जीरा, बेकिंग सोडा और नमक जो हमने रखा हुआ था इसे डाल देते हैं और कलछी से इसे मिला देंगे। अब हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से पकाना है। लगातार लगभग 5 से 7 मिनट के लिए सूजी को पकाते रहें। जैसे जैसे सूजी पकेगी वह गाढ़ी होती जाएगी। ध्यान रहे हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, क्योंकि जब सूजी ठंडी होगी तो उसके बाद भी वह गाढ़ी हो जाएगी। तो देखिए लगभग इस स्टेज पर हम सूजी को बंद कर देंगे और इसे 5 से 10 मिनट के लिए फैन के नीचे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अब मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक की पन्नी ली है और पापड़ बनाना स्टार्ट करते हैं। कुछ लोग पन्नी पर पापड़ बनाने से पहले तेल लगाते हैं ताकि जब पापड़ सूखे तो उन्हें आसानी से निकाला जाए, लेकिन मैंने यहाँ पर पहले सूजी में तेल डाल दिया था, वही तेल यहाँ पर काम करेगा। अब कलछी से बैटर को पन्नी पर डालेंगे, गोल आकार में फैला देंगे। आप इन्हें अपने हिसाब से बड़ा छोटा साइज़ के बना सकते हैं, तो मैं यहाँ पर इन्हें ज़्यादा बड़ा नहीं बना रही हूँ। तो इसी तरह से हमें सारे पापड़ बना लेने हैं। अभी आपको देखने में यह मोटे लगेंगे, लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, जब यह सो जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी कि यह सूखने के बाद बहुत पतले हो जाते हैं।
तो देखिए हमारे सारे पापड़ बिल्कुल बनकर तैयार हो गए हैं। तो हम इन्हें लगभग तीन दिन की धूप में सुखाएंगे। तो ये देखिए मैंने इन्हें तीन दिन की धूप में सुखाया है और पापड़ हमारे अच्छे से सूख गए हैं। लगभग 1 कप सूजी में हमारे 60 पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं। और अब मैं इन्हें आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। एक पैन पर तेल डालकर मैंने गरम कर लिया है। अब मैं इसमें एक पापड़ डालूंगी और देखिए यह कितने अच्छे से फ्राई हो रहा है। जब एक साइड से सिक जाए तो इसे पलट लेंगे। इन्हें आप कभी भी चाय के साथ खा सकते हैं और महीनों भर स्टोर करके रख सकते हैं। तो मैंने आपको 3 से 4 पापड़ फ्राई करके दिखा दिए हैं। इन्हें बनाना बहुत आसान है, आप इन्हें कभी भी बना सकते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा आने वाला वीडियो का नया नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।